हेलो एंड वेलकम टो रेसिपी स्ट्रॉम इंडिन किच्छन है आज हम लोग बनाएंगे बहुत ही टेस्टी मक्के के आटे के लड़ू चलिए जट पत स्टार्प करते हैं बनाना अपने मक्के के आटे के लड़ू उसके लिए यहां मैंने एक बड़ा कप मक्के का आटा ले यह दरदरा बेशन है जो की इस्तिमाल होता है लड़ू बनाने के लिए ही अब इन्हें हमें भूनना है भूनने के लिए कढ़ाई में मैंने एक टेबल स्पून घी कर्म किया है यह घर का बना हुआ सुद्ध देशी घी है और सबसे पहले हम भूनेंगे इसमें अपना मक्य का आठा फिर दुबारा घी डाल करके हम भूनेंगे बेशन यह देखें घी के कर्म होते ही हम इसमें अपना एक बड़ा कप मक्य का आठा जो मैंने लिया है यह डालेंगे और अब इसे बिल कुल अच्छे से चमच की सहायता से दबाते हुए हम भूनेंगे ताकि कोई लंप्स पूर्ण लिया है 2 से 3 मिनिट तक, अब 2 से 3 मिनिट होने के बाद इस मक्य के आठे को हम कडाई के किनारों पर करेंगे पीच में जगां बनाएंगे इस जगां में हम फिर से घी डालेंगे इस पर गी एक चोटा चमच के ही मैंने इस्तिमाल की है एक चोटा चमच हम इस तरीके से फीरे कर्म होते ही अब हम बीच में अपना एक चौधाई का बेसन चो मैंने लिया है वो भी डालेंगे फीरे दीरे चलाते ही अब्सौब करवा देंगे पहले वेसन से पूरा बेसन में की अब्सौब हो चुका है और अब हम धीरे-दीरे किनारों से मक्य के आटे को किर लेते चुए? मिक्स करते जायेंगे और ठेच cruise को खून लेने इसके साथ मक्य के आटे का ससाथ डेकी अब सभी मक्य क कई आटे और बेसं को मैंने, मिक्स करते हैं एक साथ दबाना शुरू कर दिया है और इसी तरीके से जोनों को मिक्स करते हुए दबाते हुए हमें भून लेना है ताकि कोई लंप्स ना पड़े इस तरीके से खीच-खीच कर चमच को हमें इसे भून लेना है हमें इसमें घी इतना रखना है कि देखिए इस तरीके से ये एक साथ गुट्लियां जैसी बनने लगे क्योंकि अगर इसमें घी कम र इसे प्रेस करते हुए भून लेंगे और भून दे हुए हम इसका कलर ब्रावनिश कर लेंगे यह देखिए इस तरीके से इसे दबाते हुए हम भूनने लगेंगे और जैसे जैसे यह भूनता जाएगा जैसे बेसन अपना छोड़ता है घी भूनने के बाद वैसे ही यह मिक्षर हो गया है इस टाइम पर हम ग्यास बंद कर देंगे यह देखिए अब मैं आपको दिखाती हो कि हमारा ओरिजिनल मक्य के आटे का कलर इस तरीके का येलविश था और भूनने के बाद इस तरीके का ब्रावनिश हो गया तो हमें इतना इसे भून लेना है कि मिक्षर हमा अभी भी हलका हलका गर्म है ये पूरी तरीके से टंडा नहीं हुआ है अब इसी हलके गर्म मिक्षर में हमें चीनी आड़ करनी है ये रेगिलर चीनी है इसे मैंने मिक्षर में बस पीस लिया है यहां मैंने एक कप से भी कम चीनी का इस्तिमाल किया है आप अपने टेस्ट के according इसमें चीनी आड कर लें साथ में एकटे हुए मैंने ड्राइफ ले लिये हैं एक तीस्पून एलाइची पावडर ले लिया है एक चोथाई टीस्पून डालचीनी पावडर डालचीनी पावडर बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है साथ में healthy भी होता है अब अपने हाथों की सहायता से इसे बिलकुल अच्छे से मसलते हुए हमें पूरे मिक्षर को क्रमबल करके एकटा कर लेना है और सारे इंग्रीडियन्स जो हमने बाद में आड़ किये हैं इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद फि तियार कर लेना है। प्रेज लिखो प्रेश को दो को सीहसे नहीं हैperformlu साइब टाल क में घ्दॉ्ट के लिए डर्डू केक्ट को भीक्षण नाए है। तो इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें देर कब अगरीडियंट हमने लिया था सें अबंड आफ सें लुडु कर लिए हैं स्टोप्सक्राइब करें